हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल LWD job में। सरकारी आदर्श विद्यालय से नोटिफिकेशन जारी हुआ है शिक्षक भर्ती का। 11 स्कूलों की vacancy की बात करेंगे इस वीडियो में। एज 18 से लेकर पैंसठ वर्ष तक के कैंडिडेट अप्लाई कर पाएँगे, कोई भी फीस नहीं लगेगी, फ्रेशर बिल्कुल एलिजिबल है। सभी राज्यों के कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं, कोई सी टेट या टेट जो है नहीं मांगा गया। तो चलिए देख लेते हैं। सबसे पहले जो है हम देखेंगे 11 स्कूलों से vacancy आई है और पोस्ट जो है वो टीजीटी और पीजीटी की है, ये आपको ध्यान में रखना है। उसके बाद जो है एप्लीकेशन फॉर्मेट आप लोगों को मेन वेबसाइट पर मिल जाएगा। इस तरीके का जो है एप्लीकेशन फॉर्मेट रहेगा जिसे आप लोगों को फिल करना है और दिए गए एड्रेस पर भेज देना है। कोई फीस आपकी नहीं लग रही है। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की अगर हम बात करें, vacancy उड़ीसा आदर्श विद्यालय जमदर जजपुर से ही आई है। टीजीटी के लिए टीजीटी के लिए चार साल का आपने इंटीग्रेटेड डिग्री कोर्स किया है या फिर बैचलर डिग्री के साथ में बीएड आपने किया है तो आप बिल्कुल यहाँ पर एलिजिबल हैं। टेट या सी टेट बिल्कुल नहीं मांग रहे हैं। टीजीटी इंग्लिश के लिए आपने ग्रेजुएशन में इंग्लिश पढ़ा हो, कैसे भी पढ़ा हो, अगर आपने ग्रेजुएशन ऑनर्स से किया है, पास है, इलेक्टिव, मेजर, स्पेशल सब्जेक्ट पढ़ा है ग्रेजुएशन लेवल में, बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं। टीजीटी ओडिया के लिए अप्लाई कर सकते हैं, टीजीटी सोशल स्टडीज के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इन्होंने कहा है one must have a subject in BA in any one of the following four subject. इन चारों में से एक सब्जेक्ट तो आपने पढ़ा होना चाहिए ग्रेजुएशन में, हिस्ट्री पढ़ी हो या फिर geography या पॉलिटिकल साइंस या economics. In addition he should have one more subject out of the following eight subject: history, geography, economics, political science, Indian polity, Indian economy, Indian geography, ठीक है, बहुत सारे सब्जेक्ट हैं एसएसटी में। टीजीटी मैथ्स के लिए भी जो है बैचलर डिग्री और दो सब्जेक्ट जो है मैथ के साथ में physics, chemistry, computer science, computer application, statistic, ये आप देख लें। या फिर अगर टीजीटी मैथ के लिए बीटेक वाले अप्लाई करना चाहते हैं बीई डिग्री, तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन आप देख लें, physics, chemistry, computer science, computer application, statistic. TGT science के लिए अप्लाई कर सकते हैं, botany, zoology, chemistry, biotechnology and life science वाले, ठीक है, जिसमें इन्होंने कहा है कि any three subject out of the following subject, इनमें से तीन सब्जेक्ट आपके ग्रेजुएशन में पढ़े होने चाहिए टीजीटी साइंस के लिए। तो आर्ट्स और साइंस वालों की vacancy है। तो ऑफलाइन मोड में ही जो है आप लोगों को अप्लाई करना होगा। जैसे ही मेन वेबसाइट पर आते हैं, Jajpur dot N I C dot in, recruitment section में आप लोगों को नजर आ जाएगा। नोटिफिकेशन के लिए आप लोग व्यू पर क्लिक करेंगे, एप्लीकेशन फॉर्म के लिए एप्लीकेशन फॉर्म दिया हुआ है, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया अलग से दिया हुआ है, ठीक है। तो तीनों ही चीजें आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिल जाएंगी। इसे ही जो है आप लोग डाउनलोड कर लेंगे और सारी चीजें जो है आप लोग देख लेंगे।
तो पीजीटी की जो है मैंने कवर नहीं करी, पीजीटी की आप देख लें, मास्टर डिग्री आपकी होनी चाहिए सब्जेक्ट में 50 परसेंट मार्क्स के साथ में, English, maths, physics, chemistry, biology. और पीजीटी में कॉमर्स या इकोनॉमिक्स के लिए अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो मास्टर डिग्री और बीएड, ठीक है, बीएड भी मांग रहे हैं। एप्लीकेशन फॉर्मेट जो है इस तरीके का रहेगा, इसे ही आप लोगों को फिल करना है। एड्रेस जो है इन्होंने दिया है, यहाँ पर जो एड्रेस देखें, ये कॉन्ट्रैक्ट बेस पर vacancy है, ध्यान रखिएगा। इन्हीं स्कूलों में जो है परमानेंट vacancy भी आती है, जैसे ही आएगी बिल्कुल आप लोगों को बताया जाएगा वीडियो के माध्यम से। फिलहाल ये कॉन्ट्रैक्ट बेस पर vacancy है। Nodal principal O A V Jamdar, A T Jamdar, P O post office Rekabi Bazar, district Jashpur, pin code है seven double five double zero nine. Register post या स्पीड पोस्ट ही करना होगा 15 मार्च 2024 से पहले। तो और भी जो है राज्यों की vacancy जैसे ही जारी होती है आप लोगों तक सूचना पहुंचाई जाएगी वीडियो के माध्यम से। पहली बार चैनल से जुड़े हैं, सब्सक्राइब कर लें चैनल को और बेल बटन को प्रेस जरूर करें ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन टाइम पर आपको मिल सके। Thank you.